Social media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक शख्स मिठाई की दुकान में हंगामा कर रहा है। उसका आरोप है कि मिठाई में कीड़े निकले हैं। हालांकि News eighteen इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता। आप भी देखिए।
मिठाई लेने से पहले सावधान, मिठाई में निकले कीड़े।
प्लीज कम हाथ फ्री करो आप। एक कोई सा भी उठाओ, कोई सा भी पीस उठाओ आप, कोई सा भी पीस उठाओ, कोई सा भी पीस सर तोड़ो तोड़ो, दोनों हाथ से तोड़ो प्लीज। बीच में से खोलो, बीच में से खोलो पैसे का।
Social media पर यह वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, जहां पर मिठाई की एक बड़ी दुकान दिखाई दे रही है, लेकिन वहां पर एक शख्स हंगामा करता हुआ आपको नजर आएगा। दरअसल वो मिठाई की दुकान पर काम कर रहे कर्मचारियों पर बुरी तरह से भड़का हुआ है।
क्या है, क्या है? हैं? सुड़ी है, कीड़े हैं, सुड़ी है, कीड़े हैं। देखो सब लोग आके, तुम भी स्टाफ आके देखो, अपने हाथ से खोलो।
उसका दावा है कि वो दुकान से जो मिठाई खरीद कर ले गया था उसमें कीड़े निकले हैं और इसके बाद तो उसने हंगामा खड़ा कर दिया। मिठाई की दुकान में दूसरे ग्राहक भी हैं, जहां वो सभी को मिठाई में कीड़ों को दिखाता है।
और कौन है कस्टमर यहाँ पे? बेटा आप इधर आओ, गुड़िया इधर आओ, उठाओ बेटा कोई सा पीस उठाओ, दोनों हाथ से फोन फोन यहाँ रख दो आप, उठाओ दोनों पीस, खोलो बेटा, देखो क्या है, क्या है बेटा, हैं?
कीड़े हैं, कीड़े कीड़े।
बोलो जोर से बोलो।
वीडियो आगरा के रकाबगंज थाना क्षेत्र के प्रतापपुरा चौराहे की एक मिठाई की दुकान का होने का दावा किया जा रहा है। हालांकि news eighteen viral video की पुष्टि नहीं करता है। ग्राहक का आरोप है कि उसने मिठाई की दुकान से बीस हजार रुपए की मिठाई खरीदी थी, लेकिन ज्यादातर मिठाई में कीड़े निकले हैं। उसका ये भी आरोप है कि जब उसने दुकानदार को कीड़े वाली मिठाई दिखाई तो उसके साथ बदसलूकी की गई। इसके बाद उस शख्स ने अपनी शिकायत पुलिस और खाद्य विभाग से कर दी है। दिवाली बहुत करीब आ गई है। दिवाली पर मिठाई की भी बहुत डिमांड रहती है। कई जगहों से मिलावटखोरी की शिकायतें मिली हैं। खाद्य विभाग और पुलिस की टीम भी लगातार छापेमारी कर रही है और कार्रवाई कर रही है। लेकिन दिवाली पर अगर मिठाई खरीदें तो इसको लेकर बेहद सावधान रहें। आगरा से News eighteen के लिए कामिर कुरैशी की रिपोर्ट।
पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती, तभी तो मंडला में सत्तर साल दादी अम्मा अनार सीख रही हैं, अ से अनार सीख रही हैं। कई बुजुर्ग महिलाओं ने यहाँ कलम को अपना नया साथी बनाया है। ये महिलाएं पढ़ना लिखना सीख रही हैं। आप भी देखिए कैसे ये महिलाएं पूरी लगन से पढ़ाई कर रही हैं।
सत्तर साल की भगवती पढ़ते अ से अनार सीख रही हैं। पैंसठ साल की सिलोचना बाई भी ज्ञ से ज्ञानी बन रही हैं। इन्हीं के जैसी और भी कई महिलाओं या यूं कहें दादियों ने अंगूठे को अंगूठा दिखाने की ठानी है, कलम को नया साथी बनाया है। पढ़ने लिखने की कोई उम्र नहीं होती, चाहे जो भी उम्र हो पढ़ाई शुरू की जा सकती है। इसके लिए चाहिए सिर्फ लगन। ये महिलाएं भी पूरी लगन के साथ पढ़ाई लिखाई में जुटी हुई हैं।
मेरे को बताया गया कि अक्षर साथी बन जाओ, उसके द्वारा महिलाओं को जागरूक करो, उनको दस्तखत करना सिखाओ, तो वो ही सब मैं उनको पढ़ा रही हूँ, सिखा रही हूँ।
उन लोग अच्छे से पढ़ाते हैं कि सीख जाओ बोलते हैं, तो हम सीख गया उनके वजह से। वो साइन दस्तखत बन जाती है हमको, तो थोड़ी हम कुछ आगे बढ़ने होते हैं तो हम आने जाने के बताते हैं उन लोग कि ऐसा पढ़ना तो ऐसा पढ़ना, ऐसे पढ़ाती है, अंगूठा साइन बन जाती है।
ये महिलाएं घर की जिम्मेदारी संभालते हुए पढ़ नहीं पाईं। शिक्षा के अभाव में ये शासन की योजनाओं तक से वंचित रह जाती हैं। राशन की दुकानों में अंगूठा लगाती हैं, लेकिन अब इनका कलम चलेगा। इन्होंने अभी अभी कलम पकड़ना सीखा है, पढ़ना लिखना सीखा है। ये महिलाएं हिंदी और इंग्लिश पढ़ना और लिखना सीख रही हैं और दस्तखत भी करने लगी हैं।
पढ़ाई लिखाई तो नहीं बनत रहे बेटा जब ऐसे, आखिर अब बह बेटी के कारण पढ़ाई लिखाई बनन लगी थोड़ी बहुत। तो अब बैंक वैंक जाती हूँ तो दस्तखत करती हूँ मैं, थोड़ी बहुत बन रही है थोड़ी थोड़ी।
अभी तो लिख दस्तखत करत बन जात है सर। पहले तो कुछ नहीं बनत रहे, अंगूठा का छाप रहे हैं। अभी यहाँ मैडम लोग पढ़ा पढ़ा के हमें सिखाई है तो हम सीखे हैं।
इन्हें पढ़ाने की जिम्मेदारी ली है गांव की ही पढ़ी लिखी दीदियों ने। दीदियों ने अपने अपने गांव के अनपढ़ लोगों को पढ़ाने का जिम्मा उठाया है और रोजाना ही स्थानीय भाषा का उपयोग कर पढ़ा रही हैं। ये महिलाएं भी मन लगाकर पढ़ाई कर रही हैं।
हमारे विद्यालय में आते हैं, हम लोग एक घंटा समय निकाल करके और इनको पढ़ाते हैं। और जैसे हम बच्चों को नए नए तरीके से पढ़ाते हैं, वैसे ही हम भी इनको नए नए तरीके से थोड़े गा बजा कर, ताकि इनका भी मन बहला रहे।
ये महिलाएं इस उम्र में पढ़ना लिखना सीख रही हैं। इसके श्रेय जिले के कलेक्टर सोमेश मिश्रा को भी जाता है। इन्होंने पदभार ग्रहण करते ही क्षेत्रों का दौरा किया। इस दौरान इन्हें ग्रामीण इलाकों में लोग अशिक्षित मिले। इन्हें शिक्षित करने के लिए जिले में अ से अक्षर अभियान की शुरुआत की। कलेक्टर ने जिले की प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में एक हजार सोलह अक्षर कोना की स्थापना की। पढ़ाने के लिए गांव के ही सत्रह सौ पंचानवे अक्षर साथियों को लगाया गया है।
इसके पश्चात जब इनको अक्षर ज्ञान हो जाएगा तो प्रशासन के द्वारा इसमें भारत सरकार की तर्ज पर इनके एग्ज़ाम कराए जाएंगे, जो लगभग साठ हज़ार से अधिक छात्र ऐसे हैं, प्रौढ़ छात्र ऐसे हैं जिनको अभी निरक्षरता की श्रेणी में है, तो इन सभी को तैयार कर फरवरी माह में इनके एग्ज़ाम दिलाए जाएंगे। और इसके पश्चात हमारा प्रयास रहेगा कि लगभग शत प्रतिशत हमारे स्टूडेंट सफल हों और एक तरह से निरक्षरता का जो प्रौढ़ निरक्षरता का कलंक है वो मंडला जिले से मिट सके।
ये पहल शानदार है। स्कूल में अब बच्चों के साथ ही बुजुर्ग महिलाओं की भी क्लास लग रही है। दादी अम्मा भी पढ़ना लिखना सीख रही हैं। इन महिलाओं के लिए भी अब अ से अक्षर है। कृष्णा साहू, news eighteen, Mandla.
Satna में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का अनोखा अंदाज देखने को मिला। मुख्यमंत्री कामदगिरी पर्वत की परिक्रमा के लिए गए थे। इस दौरान उन्होंने दुकान पर जाकर बच्चों को खिलौने खरीदे, चाय बनाकर भी लोगों को पिलाया।
किसी को चश्मा पसंद आया तो किसी को खिलौने चाहिए थे। सभी की डिमांड पूरी हुई। खुद सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने बच्चों को उनके पसंद की चीजें खरीदवाईं। देखिए जरा दुकान पर कैसे सी एम बच्चों के लिए खरीदारी कर रहे हैं। ये तस्वीरें सतना की हैं। सी एम चित्रकूट में कामदगिरी पर्वत की परिक्रमा के लिए पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने एक दुकान पर छोटे बच्चों को खरीदारी करवाई। किसी बच्चे के लिए उन्होंने चश्मा खरीदा तो किसी बच्चे के लिए खिलौने की खरीदारी की। सी एम ने भी खुद के लिए छोटी दुकान से दिवाली की खरीदारी की और डिजिटल पेमेंट किया। इतना ही नहीं, उन्होंने लोगों से पी एम नरेंद्र मोदी के वोकल फॉर लोकल के सपने को साकार करने की अपील की।
सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने भगवान श्री कामतानाथ का दर्शन कर पूजन करने के बाद कामतागिरी पर्वत की परिक्रमा लगाई। परिक्रमा मार्ग में सरयू धारा के पास राधा कृष्ण मंदिर के नीचे चाय की दुकान चलाने वाली महिला राधा ने उन्हें चाय पीने के लिए आमंत्रित किया। इसके बाद सी एम दुकान पर पहुंचे, लेकिन चाय पीने की जगह वो खुद लोगों को चाय पिलाते नजर आए। दुकान पर पहुंचकर सी एम खुद ही चाय बनाने लगे और चाय भी ऐसी वैसी नहीं, अदरक वाली। सी एम ने खुद चाय चूल्हे पर चढ़ाई, उसमें कूटकर अदरक मिलाई और खुद ही चाय छानकर लोगों को पिलाई। सी एम डॉक्टर मोहन यादव की सादगी ने सभी का मन मोह लिया। शिवेंद्र बघेल, news eighteen, Satna.
क्या आपने कभी कुबेर का खजाना देखा है? रतलाम के प्रसिद्ध मां महालक्ष्मी मंदिर में diwali पर सजता है कुबेर का खजाना। सोने चांदी नोटों की गड्डियां आपको दिखाई देंगी, यहां पर ढेर लगते हैं। क्या है मान्यता, आइए जानते हैं।
मेरे पीछे और ये जो पूरी छत है वो नोटों के वंदनवार से सजाई गई है। दस, बीस, पचास, दो सौ रुपए से लेके पाँच पाँच सौ रुपए के नोट इन वंदनवारों में लगाए जाते हैं, जिसे देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग यहाँ पहुँचते हैं और वाकई में बेहद खूबसूरत और बेहद आकर्षक लगते हैं ये वंदनवार।
ये नजारा है रतलाम के प्रसिद्ध महालक्ष्मी मंदिर का, जो प्रदेश ही नहीं पूरे देश में कुबेर के खजाने के नाम से जाना जाता है। इस सरकारी मंदिर में deepawali के मौके पर सजता है कुबेर का खजाना, जिसमें रुपए के साथ ही सोने चांदी और हीरे जवाहरात के ढेर रखे जाते हैं। ऐसा खजाना जिसे देखने के लिए लोगों की लग जाती है लंबी लंबी कतार। इस खजाने को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं।
महालक्ष्मी मात की जय। यह मंदिर अति प्राचीन मंदिर है रतलाम का। यह सतकाल के समय से ही इस मंदिर की ख्याति है पूरे प्रदेश के अंदर। इस मंदिर के अंदर महालक्ष्मी जी के साथ गर्भगृह के अंदर सरस्वती जी, गणेश जी विराजे हैं और सती माता की स्थापना है वोरा परिवार के। साथ ही यहाँ पे अभी पिछले पंद्रह साल पहले अष्टलक्ष्मी की भी स्थापना की गई है। इस मंदिर की ख्याति इतनी है कि जो ये पाँच दिवसीय दीपोत्सव होता है, इस पर देश विदेश से भक्तगण यहाँ पर अपनी राशि जमा कराते हैं बरकत के लिए।
माणक चौक स्थित महालक्ष्मी मंदिर में श्रद्धालु दिवाली से पहले जेवर और नकदी भेंट करते हैं। इन जमा हुए आभूषणों से दिवाली के पांचों दिन तक महालक्ष्मी का श्रृंगार किया जाता है। दिवाली के पहले दिन यानी धनतेरस को मंदिर में शुभ लाभ की चौघड़ियों में कुबेर की पोटलियां भी बांटी जाती हैं। ये उन लोगों के लिए होती हैं जो अपना धन दौलत मंदिर में नहीं रख पाते। उन्हें ये कुबेर की पोटलियां प्रसादी के रूप में दी जाती हैं, जिसे लेने के लिए लोगों की लंबी कतारें लगती हैं। लोग इसे सहेज कर अपनी तिजोरियों में रखते हैं।
आ, ये रात को दिन भर तो हमारा ये रहता है कि जो आस्था का केंद्र बना हुआ महालक्ष्मी माता का मंदिर, तो दिन भर जो है फ्रेश नोट गड्डी जो है सब आकर जमा करते हैं। उसी गड्डी को रात को ग्यारह बजे बाद हम जो है हमारे कुछ यहाँ पे सेवादार हैं, यहाँ पूरा व्यापारी संघ है, कुछ समाज जन है हमारे, जो सभी मिलके इस तरह से जिस तरह से फूल को पिरोया जाता है इस तरह से उसका डेकोरेशन करके और इस तरह से सजाया जाता है।
प्रसिद्ध महालक्ष्मी मंदिर बेशकीमती जेवरों और लाखों के नोटों से सजता है। पचास रुपए से लेकर पांच सौ रुपए तक के नोटों से खास वंदन वार बनाए जाते हैं। इस बार मां के दरबार से सजाए गए चांदी के हाथी लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। महालक्ष्मी मंदिर में सालों से गहने और राशि चढ़ाने की परंपरा रही है। इस भेंट को रजिस्टर में नाम के साथ नोट भी किया जाता है, जिसके बाद दिवाली के पांचवें दिन रिकॉर्ड के ही आधार पर भक्तों को गहने और राशि प्रसादी के रूप में लौटा दिया जाता है।
मंदिर में रोज़ आती हूँ। वैसे तो मैं रतलाम की रहने वाली हूँ। मेरा रोज़ नियम है माता जी के मंदिर में आना और यहाँ हर साल इसी तरह से सजावट होती है और बाहर के भी बहुत लोग आते हैं।
माता लक्ष्मी का मंदिर रतलाम में सबसे प्रसिद्ध है। हम यहाँ से बाहर रहते हैं, लेकिन हर वर्ष दिवाली के दिन हम यहाँ स्पेशल दर्शन करने के लिए आते हैं। महालक्ष्मी के मंदिर में स्वर्ण से और पैसों से और पूरा श्रृंगार होता है और ये बहुत प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिर है और ये मंदिर में दर्शन करने मात्र से आपकी सारी मनोकामना पूरी होती है।
मंदिर में करोड़ों रुपए का चढ़ावा चढ़ता है तो सुरक्षा के इंतजाम भी पुख्ता किए जाते हैं। सी सी टी वी कैमरों की मदद से निगरानी रखी जाती है। पुलिस मंदिर की सुरक्षा में तैनात रहती है। इस मंदिर की एक और विशेषता है कि यहाँ मां महालक्ष्मी के नौ रूप विद्यमान हैं, जिनके दर्शन और आराधना करने के लिए श्रद्धालु दूर दूर से आते हैं। Sudhir Jain, news eighteen, Ratlam.
I I T Kanpur ने एक बार फिर अपने नाम नई उपलब्धि जोड़ी है। मात्र ढाई किलो की पोर्टेबल एक्सरे मशीन बनाई है। इस मशीन को छोटे से बैग में रखकर कहीं भी ले जाया जा सकता है।
कानपुर आई I T अपनी खोज और इनोवेशन के लिए जाना जाता है। वहीं अब उसने अपने नाम पर एक और उपलब्धि जोड़ी है। कानपुर आई I T और लेनिक टेक्नोलॉजी ने एक स्टार्टअप करते हुए मात्र ढाई किलो की पोर्टेबल एक्सरे मशीन बनाई है, जिसका आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है।
एक्सरे के लिए मरीजों को एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल या एक पैथोलॉजी से दूसरे लैब या दूसरी बिल्डिंग से नेक्स्ट बिल्डिंग में दौड़ना पड़ता था और ऐसे में एक्सरे एक सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो रही थी उन मरीजों के लिए जो मूवमेंट्स नहीं कर पाते। और ऐसे में आई I T ने एक लंबे प्रयास के बाद एक पोर्टेबल एक्सरे मशीन तैयार की है।
एक एल सी डी स्क्रीन लगी हुई है, आपको एक्सरे का डोज निर्धारित करना है, एक्सरे की एनर्जी निर्धारित करनी है और उसका एक्सपोजर टाइम निर्धारित करना है। और इसके बाद एक बटन के पुश पे ये एक्सरे आएगी, आपका इमेज आएगा, ये पैनल उसके पीछे रहेगा, आपको डिजिटल इमेज सीधे आपके कंप्यूटर में मिल जाएगी। तो ये हमारा गोल था और काफ़ी हद तक हमने इसको अचीव कर लिया है।
कैमरे की तरह महज एक क्लिक करके एक्सरे लिया जा सकता है, जिससे सही फैक्ट्स और रिपोर्ट का दावा किया गया है और एक मिनट के अंदर एक्सरे भी हो जाता है।
देखिए, अब इसमें दो टेक्नोलॉजीज इन्वॉल्व हैं, एक एक्सरे जनरेटर, एक एक्सरे ट्यूब होती है। अभी फ़िलहाल उसका जो साइज़ है टेक्नोलॉजिकली वो करीब चार से चार सेंटीमीटर डायमीटर का होता है और वो करीब छः सेंटीमीटर लंबी होती है, इस तरह की ट्यूब होती है। दूसरा, मैंने आपको ऐसे बताया कि हमें सत्तर हज़ार वोल्ट जनरेट करना है, तो सत्तर हज़ार वोल्ट जनरेट करने के लिए आपको कुछ तो जगह चाहिए, क्योंकि आप उसको वैक्यूम में रख सकते हैं, उसको हमने इसको ऑयल में रखा है, तो वो वोल्टेज वो ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए।
दूसरी मशीनों में बिजली की काफी खपत होती है, लेकिन इस मशीन के बैटरी से चलने की बात सामने आ रही है। मशीन का वजन ढाई किलो है, जो अगले साल अप्रैल के महीने तक बनकर तैयार हो जाएगी। कानपुर से News18 के लिए अमित गंजू की रिपोर्ट।